हेलो एवरीवन, चलिए तो फिर छत्तीसगढ़ सहायक शिक्षक भर्ती को लेकर एक और नया अपडेट हमारे सामने आया है। द्वितीय चरण के ऑनलाइन काउंसलिंग को लेकर एक नया अपडेट, एक नया सूचना विभाग के द्वारा जारी किया गया है। इसमें द्वितीय चरण मतलब सेकंड लिस्ट की जो कट ऑफ रैंक है वो डिस्कस करने वाले हैं और इसमें जो कुछ भी कंफ्यूजन होगी इस कट ऑफ रैंक में वो चीज़ें आगे हम डिस्कस करेंगे और आगे ये भी देखेंगे कि क्या पहले चरण वालों को ज्वाइनिंग मिलने वाली है या जो ज्वाइनिंग प्रोसेस है वो हाईकोर्ट के निर्णय के बाद मिलेगा। जितने भी डाउट्स हैं उन सबके ऊपर चर्चा कर लेंगे। चलिए सबसे पहले देख लेते हैं कि जो कट ऑफ रैंक जारी किया गया है द्वितीय चरण के लिए या द्वितीय लिस्ट हम इसको बोल सकते हैं सहायक शिक्षक का, वो क्या है। सबसे पहले बात कर लेते हैं अनारक्षित का। जैसा कि आप सबने देखा था कि इससे पहले एक वीडियो में हमने चर्चा किया था कि यहाँ पर सहायक शिक्षक में जो चीजें हैं वो शिक्षक से थोड़ा सा अलग होने वाला है, मतलब शिक्षक जैसे एकदम ज्यादा कट ऑफ नहीं जाएगा, नीचे कट ऑफ जरूर आएगा। तो उसी तरह से हमने यहाँ पर जैसे आठ सौ बाईस से लेकर बाईस सौ उनचास लगभग साढ़े बाईस सौ तक के लोगों को यहाँ पर बुलाया गया है सेकेंड चरण में मुक्त पोस्ट की अगर यहाँ पर बात करें तो लगभग हमको अनुमान था तेईस चौबीस सौ चौबीस सौ लोगों तक। वो अनुमान इस बेस पर था कि कितने लोग शिक्षक पोस्ट को ज्वाइन करते हैं या कितने लोग अपात्र होते हैं, ठीक है। तो उसके हिसाब से लगभग लगभग हमको यहाँ पर बाईस सौ पचास लोगों को लास्ट कट ऑफ देखने को मिल रहा है जनरल का। आगे अगर हम चलेंगे अनुसूचित जाति में तो अनुसूचित जाति में ना पैंतीस सौ तैंतीस से लेकर पाँच हज़ार चार सौ उनचालीस, पाँच हज़ार चार सौ उनचालीस ये कट ऑफ है आपका सेकंड चरण की दस्तावेज सत्यापन या काउंसलिंग के लिए। अनुसूचित जनजाति में चलेंगे तो अनुसूचित जनजाति में आप लोगों को उनचास हज़ार पाँच सौ सत्तर ये कट ऑफ रैंक रहेगा आप लोगों का सेकंड चरण के दस्तावेज सत्यापन या ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए। चलिए आखिरी में हम देख लेते हैं अन्य पिछड़ा वर्ग का। तो अन्य पिछड़ा वर्ग में अगर आप देख पा रहे होंगे बाईस सौ पचास से लेकर छब्बीस सौ छप्पन तक लगभग हमने सत्ताईस सौ तक का अनुमान लगाया था, अगर आपने उसमें देखा होगा तो, तो लगभग लगभग ये अकॉर्डिंग टू हमारा जो एक्सपेक्टेशन था उसके अकॉर्डिंग ही हमको देखने को मिल रहा है। अन्य पिछड़ा वर्ग में लगभग छब्बीस सौ छप्पन ये हमारा लास्ट है। महिला और पुरुष, महिला और पुरुष मतलब मुक्त और महिला दोनों का यहाँ पर समान है, क्योंकि यहाँ पर जो हॉरिजॉन्टल जो रिजर्वेशन चलती है वो महिलाओं का अब नीचे नहीं आएगा, क्योंकि उसमें मैनेज हो जाएगा जितने भी महिलाएं हैं ऊपर के रैंक में, मतलब इस रैंक में। इस कारण से महिलाओं का और नीचे कट ऑफ देखने को नहीं मिल रहा है। ये महिला पुरुष का बराबर है अभी जहां भी देखेंगे हम, है ना, अनुसूचित जाति में, अनारक्षित में और इन सभी में लगभग महिला पुरुष सब बराबर रहेगा। तो इस तरह से चीजें हो गई अन्य पिछड़ा वर्ग में। अन्य पिछड़ा वर्ग में अगर आप देखेंगे ना तो पिछले कट ऑफ में जो चीजें तो इनसे ऊपर थी, है ना। अगर आप देखेंगे पिछले कट ऑफ को तो ये था आप लोगों का लास्ट कट ऑफ जो पहली चरण के लिए जारी हुआ था। पहली चरण में यहाँ पर कई लोगों को ये कंफ्यूजन होगा कि मुक्त तो सत्रह सौ अड़तीस तक आया था, है ना, और महिला इक्कीस सौ पैंसठ तक आया था, तो ये बाईस सौ से क्यों चालू हो रहा है अभी का कट ऑफ। तो यहाँ पर आप लोगों को क्लियर करना चाहूँगा। देखिए मुक्त हालांकि सत्रह सौ अड़तीस तक खत्म हुआ था, है ना, और महिला इक्कीस सौ पैंसठ तक खत्म हुआ था, लेकिन यहाँ जिस तरह से आठ सौ बाईस से चालू हुआ है, है ना, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये बाईस सौ पचास से इस कारण से चालू हो रहा है क्योंकि जो इनसे ऊपर वाले लोग हैं ना वो यहाँ पर मुक्त में आ गए हैं, ठीक है। मतलब सत्रह सौ जितना भी मुक्त का कट ऑफ था पिछले सूची में, वहां से लेकर जो भी ओबीसी के कैंडिडेट हैं, महिलाओं का इक्कीस सौ कट ऑफ था उनका, उनके बाद से लेकर बाईस सौ उनचास तक जितने भी मेल और फीमेल है ओबीसी के, वो ना जनरल में यहाँ पर आ गए हैं। जनरल में जो कैंडिडेट बचे थे उनके बाद, तो उसके कारण से यहाँ पर जो ओबीसी है ना, उनका कट ऑफ आप लोगों का चालू हो रहा है बाईस सौ पचास से, तो इसमें इस डाउट में नहीं रहेंगे। तो ये फिलहाल कट ऑफ है आप लोगों का सेकेंड चरण की काउंसलिंग के लिए। अच्छा, यहाँ पर जैसा कि आप सबको पता होगा कि तीन गुना लोगों को तो ऑलरेडी काउंसलिंग करा लिया है, तो फिर से काउंसलिंग की के लिए यहाँ पर क्यों बोला जा रहा है? सीधा सीधा वेरिफिकेशन के लिए लिस्ट जारी करना था, क्योंकि काउंसलिंग तो सबका एक बार हो चुका है, है ना। तो यहाँ पर विभाग क्योंकि बोला है कि काउंसलिंग है, तो एक बार हो सके तो एक बार आपको और काउंसलिंग कराना पड़ेगा, जितने भी लोगों ने ऑलरेडी काउंसलिंग करा चुका है, क्योंकि जितने भी लोगों का नाम है लगभग लगभग सभी लोगों ने ऑलरेडी काउंसलिंग करा लिया है। जो तीन गुना वाला पहले काउंसलिंग हुआ था बीएड को बाहर रखने के समय में, उस कंडीशन में तो अभी आप लोगों को एक बार और काउंसलिंग कराना पड़ेगा। देखिए, जैसे कि स्पष्ट यहाँ पर बोला गया है कि ऑनलाइन काउंसलिंग की प्रक्रिया बीस से बीस से कब तक चालू होगा, तेईस तक आप लोगों का चलेगा और स्कूल शिक्षा विभाग के वेबसाइट पोर्टल पर जाकर आप कर सकेंगे। मतलब आपको एक बार फिर से काउंसलिंग करने के लिए बोला गया है इस डेट में। अभी टाइम है बीस से, आपको बीस से लेकर तेईस तक काउंसलिंग। इसके बाद दस्तावेज सत्यापन भी होगा और दस्तावेज सत्यापन के बाद जो भी पात्र होंगे उन लोगों को नियुक्ति के लिए पात्र माना जाएगा और उसके बाद जो भी अपात्र होते हैं उसके लिए तीसरी सूची भी जल्दी ही जारी की जाएगी। जैसे कि हमने चर्चा किया था कि इसमें चार से पाँच सूची भी आने की संभावना है, क्योंकि लगभग हर एक सूची में अपात्र लोग मिलेंगे और हर एक सूची में शिक्षक पोस्ट में ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हुए लोग मिलेंगे। तो अभी कट ऑफ और भी नीचे जाएगी, जिनका भी इस सेकंड लिस्ट में नहीं आया है उन लोग हताश नहीं होंगे, अभी और भी ज़्यादा रैंक तक हमको कट ऑफ देखने को मिलेगी। आगे अगर हम बात करें कि ज्वाइनिंग का क्या है, जिनका पहले चरण में हो गया है या अभी जो होने वाला है वेरिफिकेशन और काउंसलिंग, उन लोगों का ज्वाइनिंग का क्या होगा, क्या इन लोगों को ज्वाइनिंग मिलेगी? क्योंकि डीएड और बीएड वाले लगातार इस मुद्दे को लेकर विभाग में और अलग अलग जगहों में अपना ज्ञापन और या अपनी बातों को रख रहे हैं, है ना। तो ज्वाइनिंग की अगर हम बात करेंगे तो ज्वाइनिंग हाई कोर्ट के निर्णय के बाद ही दिया जा सकता है, अगर सारी चीज़ों को देखा जाए तो। हालांकि विभाग का ये कहना है कि विभाग ज्वाइनिंग दे भी सकती है और ज्वाइनिंग है उनको निरस्त किया जा सकता है हाई कोर्ट के निर्णय के बाद। फिलहाल देखना ये होगा कि विभाग क्या करता है आगे। डीएड और बीएड दोनों ग्रुप वाले वैसे अपने अपने चीज़ों को लेकर विभाग के समक्ष प्रस्तुत हुए हैं। चलिए तो फिर फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और नए अपडेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच.